हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी हमेशा की तरह बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, रोज़ की तरह एक बार फिर से मैं आपके लिए लेकर आ चुकी हूँ एक बहुत ही काम की वीडियो। आजकल दोस्तों सफ़ेद बालों की समस्या बिल्कुल आम हो गई है। हर किसी को कम उम्र में ही सफ़ेद बाल होने लगे हैं और इन सफ़ेद बालों को छुपाने के लिए हम ज़्यादातर लोग क्या गलती करते हैं, इसको छुपाने के लिए बहुत सारे लोग या तो डाई का इस्तेमाल करते हैं जो बालों को काला कर देती है, या फिर पाँच मिनट में जो शैम्पू काला कर देते हैं बालों को, उनका इस्तेमाल करते हैं। लेकिन उनके अंदर इस्तेमाल होने वाले हार्मफुल केमिकल हमारे बालों को पूरी तरीके से ख़राब कर देते हैं। उनमें इस्तेमाल होने वाले केमिकल की वजह से हमारे बालों की जड़ें बहुत कमज़ोर हो जाती हैं, जिससे हमें हेयर फॉल बहुत ज़्यादा होने लगता है, डैंड्रफ बहुत ज़्यादा होने लगती है और बाल बहुत ज़्यादा झड़ने लगते हैं। और बहुत सारे लोगों को केमिकल वाली डाई इस्तेमाल करने की वजह से जल्दी सर में गंजापन आने लगता है, जिससे वो टाइम से पहले ही बूढ़े दिखने लगते हैं। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसी देसी नेचुरल होम रेमेडी जिसका इस्तेमाल करके आप अपने बालों को ना सिर्फ जड़ से काला कर सकते हैं, बल्कि अपने गंजेपन जो आपके सर में आ गया है उसे भी रोक सकते हैं। और इस नेचुरल रेमेडी का इस्तेमाल करने के बाद आपको वापस से फिर उस केमिकल वाली डाई को इस्तेमाल करने की कभी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूँ कि ये रेमेडी पूरी तरीके से सेफ है। छोटे बच्चे से लेकर बड़े बूढ़े, औरतें, लड़के, लड़कियाँ सभी लोग इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर हर चीज़ को मैंने स्टेप बाय स्टेप बताया है, तो बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। इस हेयर पैक को बनाने के लिए आपको लेना है कोई भी लोहे का बर्तन। तो मेरे पास यहाँ पे लोहे की कढ़ाई है। अगर आपके पास भी लोहे का कोई बर्तन हो तो उसमें इस रेमेडी को तैयार करिएगा, अगर नहीं है तो आप किसी और बर्तन में भी इसको बना सकते हैं। तो सबसे पहले आपको लेना है एक चम्मच हल्दी, जो कि आपके किचन में ही मिल जाएगी आपको। कोई भी किसी भी ब्रांड की हल्दी ले लीजिए। एक चम्मच हल्दी डाल के आपको इसे तब तक पकाना है जब तक कि हल्दी का रंग पूरी तरीके से चेंज नहीं हो जाता। हल्दी आपके बालों के लिए बहुत अच्छी होती है, आपके बालों को नरिश करती है। आपके बालों में जितनी भी इन्फेक्शन की प्रॉब्लम है, जिनको पपड़ी जम जाती है सर में या फिर सर खाली होने लगता है किसी वजह से, तो वो सारी परेशानियों को हल्दी पूरी तरीके से ख़त्म करती है। तो हल्दी एंटीबैक्टीरियल होती है, तो इसका इस्तेमाल ज़रूर से करिएगा। इसके बाद आपको लेना है एक ग्लास पानी और इसको पूरी तरीके से हल्दी में अच्छी तरीके से मिला लेना है। अब यहाँ पे आपको हल्दी और पानी को थोड़ी देर के लिए ऐसे ही पका लेना है। ये दोनों चीज़ें अच्छी तरीके से जब डिज़ोल्व हो जाएगी तब आपको लेना है नेचुरल हेयर कलर पाउडर। एक पैकेट आप पूरा इसमें डाल दीजिएगा। अगर आप सिंगल अपने लिए बना रहे हैं तो एक पैकेट सफिशिएंट होगा। अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी में चाहिए तो आप यहाँ पे ज़्यादा पैकेट भी ले सकते हैं। हेयर कलर पाउडर डालने के बाद इसे आप बिल्कुल अच्छी तरीके से इसमें मिला लीजिए। तो दोस्तों, लोहे के बर्तन का इस्तेमाल यहाँ पे इसलिए किया गया है क्योंकि लोहे में कुछ ऐसे न्यूट्रिशन होते हैं जो हमारे बालों को पोषण देते हैं। अगर हमारे बाल किसी केमिकल की वजह से डैमेज हो गए हैं या ख़राब हो गए हैं, बहुत सारे लोग अपने बालों पे डाई के साथ साथ हेयर कलर का इस्तेमाल करते हैं, बालों को कलर कर देते हैं, ब्लीच कराते हैं, जिससे उनके बाल पूरी तरीके से ख़राब हो जाते हैं। तो उन्हीं डैमेज हुए बालों को रिपेयर करने के लिए हमने यहाँ पे लोहे के बर्तन का इस्तेमाल किया है, क्योंकि लोहे के बर्तन में जब हम इस पैक को तैयार करते हैं तो लोहे के सारे गुण, सारी प्रॉपर्टीज़ इस पैक में आ जाते हैं, जो कि आपके बालों को पोषण देता है, हेयर फॉल से भी बचाता है और आपके बालों को ख़राब होने से भी बचाता है। आप देख सकते हैं जब ये पैक पूरी तरीके से ऐसे गाढ़ा काले रंग का हो जाता है, इसका मतलब है कि पूरी तरीके से हमारा हेयर पैक तैयार हो गया है। अब बस आपको इसे ठंडा करना है। जब तक ये पूरी तरीके से ठंडा नहीं हो जाता तब तक आप इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो आराम से इसको आधा एक घंटा लगता है ठंडा होने में। इस पैक को तैयार करने में जितना भी टाइम मुझे लगा है वो है कम से कम पंद्रह मिनट, तो इतना टाइम आपको देना पड़ेगा। इसके बाद जब ये पैक पूरी तरीके से ठंडा हो जाए तब आपको यहाँ पे कोई भी हेयर ऑयल यूज़ करना है। मैं आपको यहाँ पे तीन हेयर ऑयल सजेस्ट कर रही हूँ, इसी में से आप किसी एक हेयर ऑयल का यूज़ करिएगा। तो मैं यहाँ पे नारियल तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ। बहुत सारे लोगों को ऑयलिंग करना पसंद नहीं होता, लेकिन ऑयल हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे पौधों के लिए पानी ज़रूरी होता है, वैसे ही हमारे स्कैल्प के लिए, हमारे बालों की जड़ों को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए ऑयलिंग करना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे आप चाहे तो नारियल का तेल ले लीजिए, सरसों का तेल ले लीजिए या फिर एरंडी का तेल ले लीजिए। इन तीनों में से कोई भी हेयर ऑयल आपको ले लेना है। यहाँ पर आपको अगर डैंड्रफ बहुत ज़्यादा है, आपके बालों में इन्फेक्शन है, स्कैल्प पे बहुत ज़्यादा पपड़ी जमी हुई है, तो यहाँ पे आप आधे नींबू का इस्तेमाल करिएगा, जो आपके डैंड्रफ को ख़त्म करने का काम करेगा, आपके बालों को अच्छा रिपेयर करेगा, किसी तरीके का इन्फेक्शन अगर बालों में है तो उसे ठीक करेगा। चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको इस पैक को लगाना किस तरीके से है। जब कभी भी आप इस पैक को अपने बालों में लगाएंगे तो सबसे पहले अपने बालों को शैम्पू से अच्छी तरीके से आपको वॉश कर लेना है। गंदे सर पे अगर ऑयल रहेगा, डस्ट रहेगी तो ये पैक अच्छी तरीके से नहीं लग पाएगा। इसीलिए सबसे पहला स्टेप आपका यही है कि आपको सबसे पहले अपने बालों को अच्छी तरीके से धो लेना है शैम्पू से, उसके बाद ही इस पैक का इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पे जितने भी आपके सफ़ेद बाल हैं, चाहे जड़ों से सफ़ेद हो गए हैं या बीच में से सफ़ेद हो गए हैं, आपके बाल अगर बिल्कुल फ्रिजी हो गए हैं केमिकल वाली डाई यूज़ करके या बालों को कलर करके, तो आप हर जगह पे इसे लेंथ से लेकर जड़ों से लेकर पूरी तरीके से अप्लाई करिएगा। ये पूरी तरीके से आपके स्कैल्प में, आपकी बालों की जड़ों में चला जाना चाहिए। अगर आपको दो मुँहे बाल हो गए हैं या बाल बहुत ज़्यादा बीच में से टूटने लगे हैं तो ये नेचुरल पैक आपके पूरी समस्या को ख़त्म करेगा और आपके बालों को पोषण भी देगा, आपके बालों का झड़ना कम करेगा, आपके सफ़ेद बालों की समस्या को कम करेगा। इस रेमेडी को छोटे बच्चे से लेकर बड़े बूढ़े सभी लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, सभी के लिए पूरी तरीके से सुरक्षित है। तो आज के बाद आप कभी भी बाहर केमिकल वाली डाई का इस्तेमाल बिल्कुल मत करिएगा, नेचुरल चीज़ों का इस्तेमाल करिएगा। बालों में जब आप इसे पूरी तरीके से अप्लाई कर लेते हैं उसके बाद तीन से चार घंटे के लिए आपको बालों में इसे लगाकर ऐसे ही छोड़ देना है। आप देख सकते हैं मेरे हाथ पूरी तरीके से काले हो गए हैं, इसी से आपको समझ में आ गया होगा कि कितना अच्छा इसका इफेक्ट हमारे बालों पर पड़ने वाला है। जब ये हेयर पैक पूरी तरीके से सूख जाता है तो आपको शैम्पू नहीं करना है, शैम्पू हमने पहले ही कर लिया है।
इसके बाद आपको बस नॉर्मल पानी से इसको धो लेना है। इसके बाद अगले दिन आपको अपने बालों में अच्छी तरीके से ऑयल से चंपी करनी है, मसाज करनी है। फिर आपको उसके बाद अपने बालों को शैम्पू से धो लेना है, ताकि पूरे दिन आपके बालों को, आपके स्कैल्प को वो सारी नरिशमेंट मिल सके, वो सारा पोषण मिल सके जो भी हमने इस पैक में मिलाया है, जिससे आपके बालों की ग्रोथ अच्छी होगी, आपके बालों का कलर अच्छा होगा, आपके बाल जो झड़ते हैं वो भी झड़ना बंद होंगे। अगर आपको डैंड्रफ की समस्या है तो आपकी डैंड्रफ की समस्या भी कम होगी। तो ये पूरा एक कंप्लीट हेयर पैक है जिसका इस्तेमाल करके आपके बालों से जुड़ी हर समस्या पूरी तरीके से ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करने के साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करिए ताकि इस वीडियो का फ़ायदा बाकी लोगों को भी मिल सके, क्योंकि आजकल बालों के सफ़ेद होने की और झड़ने की समस्या हर किसी को होती है।
करती हूँ कि हमेशा की तरह आपको ये सारी टिप्स पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो रोज़ की तरह एक लाइक ज़रूर से करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और साथ ही साथ चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए दोस्तों, कल फिर मिलती हूँ आपसे एक ऐसे ही नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखें। हर हर महादेव।